Welcome back on Gradeup Study. तो आज हम आपका जो फॉरेस्ट गार्ड का 2019 में एग्ज़ाम हुआ था उसका क्वेश्चन पेपर डिस्कस करेंगे, जिसमें हम मैथ के सेक्शन को डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो इससे पहले एक क्लास हो चुकी है जिसमें हम हमने 2021 का जो मैथ वाला सेक्शन था आपके फॉरेस्ट गार्ड में वो आया था, उसे डिस्कस किया था। तो अगर आपने वो नहीं देखा है तो वो भी देख सकते हो। ठीक है, तो आज की क्लास में हम देखेंगे 2019 में जो जो मैथ्स के क्वेश्चन बने थे उनको कैसे टैकल किया जा सकता था और सीखेंगे कुछ नए कंसेप्ट जो आने वाले आपके एग्जाम के लिए हेल्पफुल होंगे। ठीक है, तो वीडियो को शुरू करते हैं, देखते हैं हमारे कौन कौन से एग्जाम में इस क्वेश्चन आए थे। ठीक है, चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। हमारा जो एक क्वेश्चन आया था वो था, एक आदमी अपने बेटे से 24 साल बड़ा है। ये वाला क्वेश्चन देखिए, एक आदमी अपने बेटे से 24 साल बड़ा है, दो साल में उसकी उम्र अपने बेटे की उम्र से दुगनी हो जाएगी। तो बेटे की उम्र हमें बतानी है प्रेजेंट में। ठीक है, मैं क्वेश्चन समझा देता हूँ। क्वेश्चन क्या है कि कोई एक आदमी है, उसकी बेटे की उम्र में कितने का फासला है, कितने सालों का फासला है, चौबीस साल का फासला है। ठीक है, तो दो साल बाद, मीन दो साल होने के बाद जो उनकी मीन जो फादर है और जो सन है उनमें जो डिफरेंस है या फिर जो एजेस हैं वो क्या हो जाएंगी, वो रेशो में एक रेशो दो हो जाएंगी। मीन वो उसकी अपने बेटे की उम्र का दुगना हो जाएगा। ठीक है, तो देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे निकालते हैं। सबसे पहले क्या बोला है कि आदमी अपने बेटे से 24 साल बड़ा है। इसका मतलब है कि ये हमें डिफरेंस बताया गया है। अगर आदमी x का है तो जो y होगा इन्हीं में डिफरेंस, मीन x अगर मैं फादर की एज मान रहा हूं, y मैं सन की एज मान रहा हूं, यही डिफरेंस हमारा 24 साल है। ठीक है, पहली स्टेटमेंट ये है। फिर आगे बोला दो साल बाद जो व्यक्ति है और उसके बेटे की उम्र में क्या होगा, जो जो फादर है उसकी उम्र दुगनी हो जाएगी अपने बेटे से। मीन अगर बेटा एक रेशो में है, सन एक रेशो में है, तो फादर की उम्र कितनी हो जाएगी, दो, मीन इसकी दुगनी हो जाएगी। ठीक है, तो ये ओवरऑल हमारा कंसेप्ट बनना था, तो इसी से हम निकाल सकते थे कि जो बेटा है उसकी एज क्या होगी। देखिए रेशो में डिफरेंस चेक कीजिए, ये देखिए कितना डिफरेंस आ रहा है सर, एक रेशो का डिफरेंस आ रहा है। और जो आपका डिफरेंस होता है वो हमें दिया हुआ है पहले से 24 साल। देखिए जो डिफरेंस होता है, जो अंतर होता है कि, किन्हीं भी दो आदमियों में एजिस का, वो बराबर रहता है, वो 10 साल आगे हो चाहे 10 साल पीछे हो, वो उतना ही रहेगा। ठीक है, तो एक रेशो की वैल्यू हमें दी गई है, कितनी है, 24।
ठीक है, तो अगर एक रेशो चौबीस है तो हमें क्या निकालना है, उस बेटे की, मीन उसके बेटे की उम्र निकालनी है। तो मैं उसके बेटे की उम्र निकालूंगा, एक रेशो में ही है तो उसके बेटे की उम्र कितनी आ जाएगी, चौबीस साल। लेकिन ये चौबीस साल हमारा दो साल बाद वाली है, हमें कौन सा चाहिए, दो साल पहले, क्योंकि प्रेजेंट में दो साल पहले था। तो यहाँ से मैं दो को माइनस कर दूंगा, मेरे पास आ जाएगा बाईस साल, और यही प्रेजेंट में उस व्यक्ति के लड़के की एज होगी। ऑप्शन नंबर डी हमारा आंसर होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट कौन सा क्वेश्चन था। नेक्स्ट एक आपका थोड़ा रीजनिंग के टाइप से क्वेश्चन आया था। ये देखिए क्वेश्चन नंबर एट, ये भी वही है। इसमें बताना था आपको कि असंगत कौन है, मीन कौन सा इस पैटर्न में अलग है। देखिए 16, 25, 30, 36, 72, 144, 196, 225। तो इसमें बताना था कि कौन सा अलग है इस सीरीज में। कुछ नहीं है, थोड़ा सा अगर आप विजुअलाइज करोगे तो आपको आंसर पता चल जाएगा। देखिए ये क्या है, ये सर फोर का स्क्वायर है। उसी तरीके से ये क्या है, ये फाइव का स्क्वायर है। ये क्या है, ये सिक्स का स्क्वायर है। ये क्या है, इसको छोड़ दीजिए, ये देखिए ये है आपका ट्वेल्व का स्क्वायर। ये देखिए ये आपका फोर्टीन का स्क्वायर है, ये है आपका फिफ्टीन का स्क्वायर। लेकिन ये किसी का भी स्क्वायर नहीं है। मीन इस सीरीज में जितने भी नंबर हैं वो किसी ना किसी का स्क्वायर है, लेकिन सेवेंटी टू किसी का भी स्क्वायर नहीं है। तो यही हमारा अलग नंबर है और यही हमारा ऑप्शन नंबर बी है या फिर आंसर है। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट कौन कौन से क्वेश्चंस थे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन ये था, ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन। देखिए अब इस क्वेश्चन को काफी बच्चे गलत कराए थे, क्योंकि ये क्वेश्चन अगर आप सीधा डायरेक्ट निकालोगे तो आपका गलत ही होगा। ये निकल, निकलना था आपका बोर्ड मास से, ठीक है, B O D M A S, इस फॉर्मूले से ये क्वेश्चन सॉल्व होना था। ठीक है, देखिए कैसे निकालेंगे। यहाँ बी से होता है ब्रैकेट, क्या ब्रैकेट नहीं है, कोई बात नहीं, नहीं है, हम नहीं सॉल्व करेंगे। ओ, ओ से होता है ऑफ, ऑफ भी नहीं है तो इसको भी छोड़ देंगे। डी, डी क्या है, डिवाइड, क्या डिवाइड का निशान है, नहीं। फिर आगे क्या है, एम, एम से है मल्टीप्लाई, तो मल्टीप्लाई का निशान है बिल्कुल, तो पहले मल्टीप्लाई करेंगे हम, तो फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, तो यहां से मेरा आ जाएगा माइनस का ट्वेंटी, ठीक है। इसको सोल्व करके मेरा आ गया माइनस का ट्वेंटी। अब देखिए नेक्स्ट है एडिशन, ए से एडिशन। अब मैं करूंगा प्लस, तो देखिए ये है प्लस में और एक ये वाला निशान है प्लस में, तो फोर को मैं फाइव में प्लस करूंगा तो मेरे पास प्लस का नाइन आ जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट है हमारा एस से सब्सट्रैक्शन, तो हमें यही बचा है। इसको जब मैं माइनस करूंगा, मीन नाइन को मैं माइनस ट्वेंटी से जब माइनस करूंगा तो मेरे पास माइनस का इलेवन आंसर आएगा। मेरा ऑप्शन नंबर सी ये आंसर है, ठीक है। अगर आप इसे डायरेक्टली सोल्व करते तो ये गलत आता, फोर को फोर में से निकाल देते तो जीरो हो गया, फाइव को जीरो से मल्टीप्लाई करते जीरो, तो आपका आंसर आता प्लस का फाइव, ठीक है। ये आपका आंसर गलत होता। तो ऐसे वाले क्वेश्चंस बोर्ड मास के थ्रू किए जाते हैं, ठीक है। आपको एक एक चेक करनी पड़ती है कि पहले क्या आएगा, फिर क्या आएगा, फिर क्या आएगा। जैसे हमने चेक किया कि यहाँ पर ब्रैकेट नहीं है, ऑफ नहीं है, डिवाइड नहीं है, यहाँ पे फर्स्ट क्या आया था, मल्टीप्लाई, तो हम पहले मल्टीप्लाई ही करेंगे, प्लस या माइनस नहीं करेंगे, ठीक है। चलिए नीचे देखिए, नीचे हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है। नीचे कौन सा क्वेश्चन है, इसमें लिखा है पाइथागोरस परिमेय के अनुसार बारह का square plus dash is equal to thirteen का स्क्वायर। तो अगर आपको ट्रिपलेट्स पता है, अगर आपको पाइथागोरस आती है तो आप ऑटोमेटिकली इसे निकाल सकते हो। मुझे इसका डायरेक्टली आंसर पता है। सेम क्वेश्चन हमने लास्ट क्लास में भी डिस्कस किया था। हमारे ट्रिपलेट्स होते हैं पाँच, बारह, तेरह, तो ये मेरा राइट एंगल ट्रायंगल बनता है, इन्हीं में से मेरा आंसर आ जाएगा। देखिए बारह का स्क्वायर ये रहा, थर्टीन का स्क्वायर ये रहा, तो यहाँ पे क्या आएगा, फाइव का स्क्वायर, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। इस क्वेश्चन को आप ऐसे भी निकाल सकते थे, ऐसे ट्रायंगल बना के इस तरीके से। ये हो गया आपका थर्टीन का स्क्वायर, ये होगा आपका ट्वेल्व का स्क्वायर, और ये आपको निकालना है, ठीक है। तो पाइथागोरस निकाल के भी आप इसे निकाल सकते हैं लगा के, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा द्विघात समीकरण two x square minus x plus one upon eight के मूल क्या हैं। तो इसके हमें रूट्स निकालने हैं। तो कैसे निकालते हैं, हम डायरेक्टली नहीं कर सकते, हमें इस इक्वेशन को लाइन में लिखना पड़ेगा, एक सिंगल लाइन में बनाना पड़ेगा, तभी हम इसे रूट्स, इसके रूट्स निकाल सकते हैं। वो कैसे करेंगे, देखिए अभी यहाँ पर वन अपॉन एट है, मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर एलसीएम लेना पड़ेगा। कैसे, इसके नीचे होता है वन, इसके नीचे होता है वन, और इज इक्वल्स टू हमारा होता है जीरो। अब इसका एलसीएम लीजिए, एलसीएम हमारा आ जाएगा एट, ठीक है, यहाँ पर इज इक्वल्स टू जीरो है। अब वन से मैंने एट को डिवाइड किया, मेरा कितना आ गया एट। उस एट को मैंने इससे मल्टीप्लाई करना है, तो मेरे पास आ जाएगा सिक्सटीन एक्स का स्क्वायर। आगे क्या है, माइनस का निशान। अब इसका नीचे वाला देखिए, ये है वन, इस वन से मैं एट को डिवाइड करूंगा, मेरे पास क्या आ जाएगा एट। उस एट को मैं एक्स से मल्टीप्लाई करूंगा तो मेरे पास आ जाएगा एट एक्स। आगे देखिए प्लस का निशान, फिर एट से एट को डिवाइड करूंगा, मेरे पास क्या आ जाएगा, मेरे पास आ जाएगा वन। उस वन को मैं ऊपर वाले वन से मल्टीप्लाई करूंगा तो मेरे पास आ जाएगा वन। ठीक है, अब देखिए अब हम करते हैं क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, या फिर ये जो हमारा एट है ये डिवाइड में है, ये दूसरी तरफ जाके मल्टीप्लाई में हो जाएगा। जब एट जीरो से मल्टीप्लाई होगा तो यहाँ पर जीरो बन जाएगा। ठीक है, तो मेरी ओवरऑल इक्वेशन क्या बन गई, उसको मैं अगर लिखना चाहूँ तो कैसे लिखूंगा, ये मेरी बनेगी सिक्सटीन एक्स का square minus eight x plus का वन is equals to zero. ठीक है, तो ये हमारी समीकरण बन गई। अब मैं निकाल सकता हूं इसके रूट्स। तो रूट्स कैसे निकालते हैं, पहले वाले नंबर को इससे मल्टीप्लाई किया जाता है, फिर हम चेक करते हैं ऐसे कोई दो नंबर्स जिनको मल्टीप्लाई करके तो यहाँ पर जो नंबर आ रहा है वो बने और प्लस माइनस करके जो बीच में नंबर आ रहा है वो बने। ठीक है, तो मुझे यहाँ पर डायरेक्टली दिख रहा है, अगर मैं माइनस फोर को माइनस फोर से मल्टीप्लाई करूं, देखिए minus minus plus four four ज़ा सिक्सटीन, तो यहाँ पे सिक्सटीन बन रहा है। और अगर मैं इन्हें प्लस करूं, माइनस माइनस प्लस, फोर में फोर को प्लस किया एट, और दोनों में से बड़ा फोर है, दोनों बराबर है तो माइनस का एट। तो ये मेरी कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है, मुझे पता चल गया माइनस फोर और माइनस फोर ही वो दो नंबर्स होंगे जिनसे ये मेरा रूट सेटिस्फाई करेगा। तो बस इसमें लिखते कैसे हैं वो देखिए, सिक्सटीन एक्स का square minus four x minus four x plus का one is equals to zero. ठीक है, अब देखिए इन दोनों में से कॉमन निकाल लीजिए, इन दोनों में से आपका फोर एक्स कॉमन आ जाएगा, अंदर क्या रह जाएगा फोर का एक्स माइनस का वन। अब यहां से कॉमन क्या आएगा, इन दोनों में से माइनस का वन कॉमन आएगा और यहां अंदर रह जाएगा आपका फोर एक्स माइनस का वन। ठीक है, तो इन दोनों में से हम एक नंबर उठाते हैं और इन दोनों को ब्रैकेट में लिखते हैं। तो मेरे पास क्या बन जाएगा, फोर का एक्स माइनस का वन और फोर का एक्स माइनस का वन। अब इन दोनों को हम जीरो के बराबर करके x की वैल्यू निकालेंगे। For example four x minus का one is equals to zero, four x ये माइनस का वन इस तरफ जाके प्लस का वन हो जाएगा, x is equals to one upon four. एक वैल्यू ये आई, यहाँ से भी यही आएगी। तो कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर बी, ये रहे मेरे रूट्स। ठीक है, तो इस तरीके से हम इसे निकाल सकते थे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है हमारा क्वेश्चन। नेक्स्ट है हमारा ट्रिग्नोमेट्री क्वेश्चन है हमारा वन माइनस टेन का स्क्वायर 45 डिग्री, फिर है वन प्लस टेन का स्क्वायर 45 डिग्री। अब इस क्वेश्चन को कैसे सोल्व किया जाता है, कुछ नहीं है, आपको बस वैल्यूज पता होनी चाहिए कि टेन 45 पर वैल्यू क्या होती है, या फिर जो टेन है, साइन है, कोस है, कोट है, उनकी वैल्यूज का एक फॉर्मूला होता है, एक चार्ट होता है। तो अगर आपको वैल्यूज पता है तो आप डायरेक्टली इस क्वेश्चन को निकाल सकते थे। देखिए क्या लिखा है, वन माइनस, अब 45 डिग्री पर टेन की वैल्यू हमेशा होती है वन और टेन का स्क्वायर लगा है तो मैं इसको यहाँ पे स्क्वायर में लिखूंगा, अपॉन वन प्लस, अब 45 पे हमारी टेन की वैल्यू वन ही होती है तो यहाँ पे मैं वन लिखूंगा, स्क्वायर इज इक्वल्स टू, अब देखिए वन माइनस वन का स्क्वायर कितना होता है one upon one plus one is equals to one में से वन गए जीरो अपॉन टू। तो किसी को भी अगर मैं किसी भी नंबर से जीरो को डिवाइड करूंगा तो मेरा आंसर है जीरो ही आएगा, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, ये जो वैल्यूज हैं ये कुछ इस तरीके से होती हैं। टेन की वैल्यू होती है zero, one upon root three, one root three, in indefinite या फिर नॉट डिफाइंड। तो ये आपकी जीरो डिग्री पर वैल्यू होती है, ये तीस पर, ये पैंतालीस पर, ये साठ पर और ये नब्बे पर। अगर आपको ये वैल्यूज आती हैं तभी आप इस वाले क्वेश्चन को सोल्व कर पाओगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट कौन सा क्वेश्चन है हमारा? नेक्स्ट है, एक छड़ की लंबाई ज्ञात करो जो एक घनीय बर्तन जिसकी भुजा 10 सेंटीमीटर लंबी है में पूरी तरह समा सके। ठीक है, कोई घन है, घन क्या होता है, क्यूबॉइड, थ्री डी क्यूब, इस तरीके से घन है। तो इसके बीच में बड़ी सी बड़ी छड़, ये इसका डायगोनल ही होगा, तो इसकी लेंथ हमें निकालनी है। तो मुझे तो डायरेक्टली पता है इसका फॉर्मूला, इसका फॉर्मूला होता है ए रूट थ्री। ए क्या है, ए यहाँ पर इस घन की भुजा है, तो यहाँ पर मैं ए की वैल्यू डालूंगा, कितनी है टेन और रूट थ्री हमारा है। यही मेरा सबसे बड़ी छड़ होगी उस घन में। ठीक है, ऑप्शन कौन सा है, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, अब ये कैसे आता है, ये सारी चीज़ें हमने हमारे प्लस वाले कोर्सेज में डिस्कस की हुई हैं। अगर आप में से कोई भी इंटरेस्टेड है, अगर आप इन एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो, अगर उसमें मैथ्स आता है तो आप हमारे कोर्सेज में एनरोल कर सकते हो। मैं आपको यहाँ पे हिंट दे देता हूँ कैसे निकालते हैं। सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, अगर आप थ्री डी में सोचोगे तो सबसे पहले हमें ये वाली चीज़ निकालनी पड़ेगी जिसके ऊपर मैं अभी फोकस कर रहा हूँ। ये हमारा ए है, ये भी ए होगा, ये भी ए होगा, ये भी ए होगा। तो ये कैसे निकलेगा, ये पाइथागोरस थ्योरम से निकलेगा। इसका स्क्वायर, इसका स्क्वायर, इन दोनों का प्लस इसका स्क्वायर के बराबर। ठीक है, तो यहाँ से मेरा आ जाएगा ए रूट टू, ये वाली वैल्यू, ठीक है। अब ये वैल्यू पता चल गई, ये हमें पता है, ये भी मैं पाइथागोरस से निकालूंगा, तो सोल्व करने के बाद मेरे पास ए रूट थ्री ही आएगा, ठीक है। तो ये डायरेक्टली आपको याद रखनी होती है ताकि एग्जाम में आपका टाइम बच पाए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट कौन सा क्वेश्चन था हमारा। नेक्स्ट है हमारा, किसी यदि किसी वर्ग का विकर्ण चार रूट दो सेंटीमीटर है तो इसका क्षेत्रफल क्या होगा। देखिए ये भी मुझे डायरेक्टली पता है। देखिए वर्ग क्या होता है, इस तरीके से इसकी चारों भुजाएं बराबर होती हैं, ए ए ए। मुझे ये बताया गया है, तो ये मैं कैसे निकालूंगा, कुछ नहीं है, यहाँ पे पाइथागोरस लगती है, ये ए है, ये ए है, इन दोनों का स्क्वायर का प्लस ये इसके बराबर होगा, तो यहाँ से मेरी वैल्यू आती है ए रूट टू। यही मुझे पता है, क्या लिखा है फोर रूट टू। इसमें देखिए ए क्या है, फोर है, तो मुझे सीधी सीधी पता चल गई भुजा कितनी है, चार। और वर्ग का क्षेत्रफल कैसे निकालते हैं, भुजा का स्क्वायर, तो फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, तो यहाँ पर सिक्सटीन सेंटीमीटर स्क्वायर मेरा आंसर होगा, यही मेरा आंसर है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा, यदि संख्या दो संख्याओं का एलसीएम और एचसीएफ 180 और 60 है, यदि एक संख्या 30 है तो दूसरी संख्या क्या होगी। तो ऐसे क्वेश्चंस कैसे निकालते हैं, इसका होता है एक फॉर्मूला, वो क्या है, H C F multiply L C M, ये किसके बराबर होता है, पहला नंबर मल्टीप्लाई दूसरा नंबर। बस इसमें वैल्यूज डाले आपका आंसर आ जाएगा। एच सी एफ कितना है, 6, एलसीएम कितना है 180, एक नंबर हमें पता है, मैं मान लेता हूँ 30, दूसरा नंबर हमें निकालना है। अब देखिए ये मल्टीप्लाई में है, इस तरफ जाके क्या होगा, डिवाइड में, तो मैं इसे क्या लिख सकता हूँ, सिक्स मल्टीप्लाई वन एट्टी अपॉन तीस, ठीक है, यही दूसरा नंबर है। मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है, अगर कटता है तो काट दीजिए। जीरो से जीरो चला गया, थ्री सिक्स ज़ा एटीन, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, यही मेरा आंसर है। तो दूसरा नंबर क्या होगा, छत्तीस, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट हमारा ये क्वेश्चन था कि बिंदु माइनस थ्री माइनस फोर और वन कोमा माइनस टू को जोड़ने वाला रेखाखंड y अक्ष द्वारा किस अनुपात में विभाजित करता है। मीन ग्राफ हम कैसे बनाते हैं, इस तरीके से, ये जीरो है, ये होगी आपकी एक्स एक्सिस, ये होगी वाई एक्सिस, ठीक है। तो y axis पर मीन y axis काट रही है कुछ इस तरीके से इस लाइन को, तो ये जो लाइन है ये किस रेशो में डिवाइड होगी ये हमें बताना था, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चंस कैसे निकालते हैं, इसका डायरेक्टली मैं आपको फॉर्मूला बताता हूँ।
देखिए क्या लिखा है, माइनस का थ्री कॉमा माइनस का फोर, और क्या दिया है हमें वन कॉमा माइनस का टू। अब ये होता है आपका एक्स वन, ये होता है वाई वन, ये होता है एक्स टू, ये होता है वाई टू। जब भी वाई एक्सिस का अनुपात निकालना हो, मीन कोई रेखा को वाई एक्सिस काट रही है और उसका हमें अनुपात बताना हो, तो उसका फॉर्मूला होता है directly minus x one upon x two. ठीक है, बस इसमें वैल्यूज को डालिए, आपका आंसर आ जाएगा। क्या है, माइनस ब्रैकेट में एक्स वन कितना है आपका है माइनस का थ्री अपॉन एक्स टू कितना है वन। अब देखिए माइनस माइनस प्लस हो जाएगा थ्री अपॉन वन, मीन तीन अनुपात एक में वो वाई एक्सिस उस रेखा को विभाजित करेगी। कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर ए। इस तरीके से आप इसे निकाल सकते हैं। ठीक है, अगर यहाँ पे पूछा होता एक्स एक्सिस उस रेखा को कितने हिस्सों में डिवाइड करती, तब कैसे निकालते, तब फॉर्मूला होता है माइनस का minus y sorry y one upon y two. बस कुछ नहीं है, जब वाई पूछा तब एक्स कोऑर्डिनेट्स लेने हैं, जब एक्स एक्सिस का पूछेंगे तब वाई के कोऑर्डिनेट्स लेने हैं, बाकी सेम चीजें हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा, यदि माध्य पचहत्तर और माध्यिका साठ हो तो बहुलक क्या होगा। तो लास्ट क्लास में मैंने आपको इसके ऊपर एक फॉर्मूला बताया था, तो उसी से ये निकल जाएगा। देखिए माध्य क्या होता है, माध्य होता है आपका मीन, माध्यिका क्या होती है मीडियन, और बहुलक होता है आपका मोड। तो मैंने आपको फॉर्मूला क्या बताया था, फॉर्मूला था mode is equals to three median minus two mean. तो इसमें डालिए थ्री, मीडियन कितना है हमारा है सिक्सटी माइनस टू, और आपका मीन कितना है सेवेंटी फाइव। बस अब हमें इसे सोल्व करना है, ये आ जाएगा मेरे पास वन एट्टी माइनस, और अगर मैं इसे मल्टीप्लाई करूंगा तो मेरे पास आ जाएगा डेढ़ सौ, और इसको माइनस कीजिए मेरे पास कितना आ जाएगा तीस। तो बहुलक मेरा आ गया तीस। कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। यदि वृत्त और वर्ग का परिमाप समान है तो उनके क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा। ठीक है, जैसा जैसा क्वेश्चन बोल रहा है हम वैसे वैसे अपनी स्टेटमेंट्स को बनाएंगे। कैसे, देखिए एक है सर्कल, एक है आपका वर्ग। वर्ग आपको स्क्वायर में लिखते हैं। इन दोनों के हमें क्या बोला है, पेरीमीटर्स बराबर है, परिमाप बराबर है। तो सर्कल का मीन वृत्त का परिमाप क्या होता है, टू पाई आर, ये बराबर है किसके, स्क्वायर के, तो इसका होता है फोर ए। तो इसमें से हम रेडियस और जो साइड है वर्ग की उसका रेशो निकाल लेंगे। कैसे, ये देखिए आर अपॉन ए, ये ए इस तरफ चला जाएगा और ये टू पाई इस तरफ चला जाएगा, तो फोर अपॉन टू पाई। अब इस पाई को क्या लिख सकता हूं मैं, ट्वेंटी टू अपॉन सेवन, तो सेवन ऊपर चला जाएगा, ठीक है। जो चीज़ें कटनी है उसे काट दीजिए। ये देखिए टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, और ये चला गया आपका टू वन ज़ा टू और टू इलेवन ज़ा ट्वेंटी टू। तो मेरे पास रेडियस और साइड की क्या रेशो आ गई, सात अपॉन ग्यारह। अब मुझे क्या बोला है, उनके क्षेत्रफलों का अनुपात बताना है। तो सर्कल का अनुपात कितना होता है, सॉरी सर्कल का क्षेत्रफल कितना होता है, या फिर वृत्त का क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. इसका अनुपात निकालना है वृत्त वर्ग के अनुपात से, तो इसका होता है ए का स्क्वायर। बस इसमें डाल दीजिए वैल्यूज को। देखिए पाई की वैल्यू क्या होती है, twenty two upon seven multiply radius कितना है हमें पता है सात, तो सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन। रेशो ए कितना है हमारे पास इलेवन है, तो मैं यहाँ पे लिखूंगा इलेवन मल्टीप्लाई इलेवन, ठीक है। ये देखिए सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, इलेवन से ये ट्वेंटी टू चला जाएगा टू आर. अब इसे आगे कुछ नहीं कटेगा, तो सेवन टू ज़ा फोर्टीन मल्टीप्लाई, सॉरी यहाँ पे आएगा रेशो और कितना आएगा इलेवन। तो ये मेरा वृत्त और वर्ग के क्षेत्रफलों का अनुपात आया। कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। अगर आप पहली बार कर रहे हो तो आपको टाइम लगेगा, मुझे तो पता है, मैं आपको समझा रहा हूँ इसलिए इतना टाइम लग रहा है, नहीं तो ये आसानी से आ जाता है, ठीक है। तो ये हमारा लास्ट क्वेश्चन था। यहाँ से हमने आपके 2019 में इस फॉरेस्ट गार्ड में जो भी मैथ्स के क्वेश्चन आए थे वो डिस्कस किए हैं, ठीक है। आई होप आपने कुछ सीखा होगा, आपको कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आपको हमारी क्लासेस अच्छी लगती हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है। और अगर कोई भी व्यक्ति प्लस कोर्स में आना चाहता है, इंटरेस्टेड है, किसी को कोई भी दिक्कत आ रही है, तो हमारे नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर डायरेक्टली कॉल या आप मैसेज कर सकते हो, ठीक है। और एक हमारा WhatsApp Group भी है, अगर आपने वो ज्वाइन नहीं किया है तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। तो बने रहिए gradeup Study के साथ, ऐसी क्लासेस और भी आती रहेंगी। तो आज की क्लास यहीं पे फिनिश करते हैं, ठीक है। जय हिंद, जय हिमाचल।